हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी का कॉमिक वर्ल्ड चैनल पर तो चलिए दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ पवन कॉमिक्स में चंदरकांता संतती सीरीज इस सीरीज में बारा कॉमिक्स हैं टूटल तो चलिए शुरू करते हैं इस सीरीज का पहला भाग देव की नंदन खत्री रचित चंदरकांता संतती भाग एक संपादक देव की नंदन शर्मा प्रस्तुत करता प्रदीप कुमार प्रदीप चित्रांकन अजय शंकर भारत द्वाच नौगण के राजा सुरेन सिंग के पुत्र युवराज विरेन सिंग का विवा विजयगण की राजकुमारी चंदरकांता के साथ होना निश्चित हुआ था अता निश्चित तिथी पर विरेन सिंग की बाराद बड़ी धून धाम और सज़च के साथ विजागड के लिए रावाना हुई चंद्रकांता विजागड के महाराज जैसिंग की इकलोथी पुत्री थी जो अपने पिता की सारी संपदा और राज जी के अकेली वारिज थी विरेन सिंग से शादी तया होने से पहले विजागड के दीवान कुपत सिंग के पुत्र कुरूर सिंग ने राजकुमारी चंद्रकांता को प्राप्त करने के लिए अनेक प्रकार की शड्यंत्र रचे लेकिन वे अपने उदेश में सफल ना हो सका कुरूर सिंग के दोनों जासूस नाजिम और एहमद अपने ही कुक किर्त्यों के कारण मौत के शिकार बन गए कुरूर सिंग के शड्यन को विफल बनाने में सबसे बड़ा हाथ चंद्रकांता की सहेली और जासूस चपला तता विरेन सिंग के मित्र और जासूस तेश सिंग का था तेश सिंग नौगड की दीवान वा जासूस जी सिंग का पुत्र था क्रूर सिंग जब अपने उद्देश में सफल नहीं हुआ तो वे चुनार के राजा शिवदत को विजयगड के महाराज जैसिंग के खिलाब भढ़काने के लिए उनके दरबार में जा पहुचा उसने राजा शिवदत को विजयगड पर आकमना करने के लिए उकसाया क्योंकि चुनार उस समें एक शक्तिशाली राज्जी था राजा शिवदत के पास उस समें छह जासूस थे पंडित बद्रीनाथ, चुन्नी लाल, राम नाराण, भगवान दत, पन्ना लाल और घसीटा सिंग उनके पास एक परसिद्ध तांत्रिवा जोतिशी जगन नाद भी था उधर कुरूर सिंग ने चुनार के राजा शिवदत को अपने पूरे विश्वास में ले लिया और उनसे मिलकर विजएगड़ पर आक्मा कर दिया इस अचानक हमले से महराज जैसिंग कमजोर हो गये और वहां से भाग कड़े हुए वे अपनी मदद के लिए नौगण के राजा सुरेन सिंग के पास पहुँचे राजा सुरेन सिंग के पास उस समय तीन काबिल वा हर्फन मौला मासु हर्फन मौला जासूस थे जीत सिंग, तेज सिंग वा देवी सिंग तथा उनका बेटा वीरेन सिंग एक भाधुर योद्धा था इन चारों पर उना पूरा भरोसा था उधार राजा शिवदतना विजागड़ पर कबजा करने के बाद छल से कुरूर सिंग को खत्म कर डाला उसने अपने तांतरिक जगनात दोरा नौगड़ के जासूसों और युवराज वीरेन सिंग को खत्म करने के लिए एक तिलिस्मी की रचना की राजकुमारी चंदरकांता को भी तिलिस्मी भगला निगल गया था और वे तिलिस्मी के अंदर कैद हो गई थी चपला जब उसे तलाश करने के लिए वहाँ गई तो वे भी चंदरकांता की तरह तिलिस्मी भगले का शिकार हो गई राजकुमारी चंदरकांता और चपला के तिलिस्मी भगले का समाचा जब वीरेन सिंग को अपने जासूसों से प्राप्त हुआ तो वे चंदरकांता को कैस से मुक्त कराने के लिए अपने जासूसों के साथ चुनार के लिए रवाना हो गया चुनार पहुँचने के बाद जीस सिंग ने एक बाबा का वेजधारन कर लिया और देवी सिंग एक सादू का वेजधारन कर तेज सिंग को बार-बार साफधान करता रहा किन्तु सबसे यादा उतकंटा उस समय विरेन सिंग में जागरत हुई जब उसने चंदरकांता और चपला की लाशे देखी वह यह सथ समझ बेटा कि राजा शिव्दत ने उन दोनों की सचमुझ हत्या कर दी लेकिन जब उसे तेख सिंग से ये पता लगा कि वेद और नकली लाशे थी तो विरेन सिंग ने चंदरकांता और चपला की फिर खोश शुरू कर दी वह पता लगाता हुँ उस तिलिस्म में घुस गया उसने तेख सिंग की मदद और अपनी ताकस से उस तिलिस्म को तोड़ डाला तथा चंदरकांता और चपला को उस कैस से मुक्ती दिला दी इधर तेख सिंग, देवी सिंग और जीस सिंग ने राजा शिव्दत के सब जासूसों का अपने प्रवाव में लेकर शिव्दत के खिलाफ कर दिया जिससे शिव्दत कमजोर पड़ गया शिव्दत ने जब अपने आपको शत्रों के बीच अकेला पाया तो उसने वहाँ से अपनी जान बचा कर भाग जाना ठीक समझा लेकिन वह भाग ना सका और उससे पहले ही नौगड के राजा सुरेन सिंग दोरा बंदी बना लिया गया वैसे नौगड के राजा सुरेन सिंग की चुनार के राजा शिवदत से कोई दुश्मनी नहीं थी और नौना तो केवल विजागड के माराज जैसिंग की मदद की थी जिसके कारणों ने चुनार का राज भी मिल गया और राजा जैसिंग की बेटी राजकुमारी चंदरकांता से उनके बेटे विरेन सिंग का रिष्टा भी पक्का हो गया निश्चे तितीबर जब बाराज विजागड पहुँची उस सुप्त माचार पर राजा शिवदत को माराज सुरेन सिंग ने अपनी कैस से मुक्त कर दिया माराज शिवदत हम अपने बेटे की विवा की खुशी में आज आपको अपनी कैस से मुक्त करते है तू मुझे मुक्त करके अपने सरवनाश का बीज बोरा है सुरेन सिंग मैं अपने इस अपमान का पदला लिया बना चैन से नहीं बैठूंगा अमर सिंग महाराज शिवदत की हदकड़ियां और बेड़ियां खोल दू जो अग्या महाराज आजाद होने के बाद महाराज शिवदत जब वहां से जाने लगे तो तेज सिंग ने उनसे ठिटो ली की ठैरिये महाराज अगर आप यहां से चलेगा तो यहां मशाल कौन पकड़ेगा और तब महाराज शिवदत को वीरेन सिंग की बारात में मशालची बनना पड़ा देवी सिंग वे देखो अपने योगराज की शादी में महाराज ने चुनार से नया मशालची बलाया नया मशालची अरे वह मशालची कहा चला गे देवी सिंग लगता है वह शैथान यहां से भाग गया डर पोक कई का उस दिन युवराज विरेन सिंग की शादी साथ तेजसंग की शादी चपला से और देवी सिंग की शादी चंपा के साथ समपन हो गई शादी होने के कुछी तिनोबाद महाराज सुरेन सिंग ने युवराज विरेन सिंग को चुनार के राज सिंगासन पर बिठाकर उसका रास तिलक कर दिया और स्वेम राजकास से छुट्टी पा गए उन्होंने तेज सिंग को चुनार का नया राज दीवान न्युक्त कर दिया फिर शादी के दो वर्ष बाद महारानी चंदरकांता ने एक पुत्र रत्न को जन दिया जिसका नाम इंदरजीत सिंग रखा गया उसी वर्ष तेज सिंग की पत्नी चपला और देवी सिंग की पत्नी चंपा ने भी एक एक पुत्र को जन दिया जिनके नाम करमशा भैरो सिंग और तारा सिंग रखे गए उसके तीन वर्ष बाद महारानी चंदरकांता ने अपने दूसर पुत्र को जनम दिया जिसका नाम आनंद सिंग रखा गया जब यह चारों लड़के कुछ बड़े हुए तो जी सिंग ने उन्हें विद्या के साथ साथ योतिकला की भी शिक्षा दी उन्होंने भैरो सिंग और तारा सिंग को इन शिक्षाओं के साथ साथ जासूसी करने की विशेश शिक्षा दी राजकुमार इंदरजीत को शिकार खेलने का बहुत शौक था एक दिन जब वे शिकार खेलने के लिए वन में गया तो अचानक एक वन रक्षक ने उसको बताया कि चुनार से दच्षन दिशा के घने जंगलों में जंगली जानवरों के कई जुंड दूसरे जंगलों से भाग कर वहां आ गएं जिन में शेर भी हैं अगर वहां शिकार खेला जाए तो भी कोई दिन खाली नहीं जा सकता इंदरजीज सिंग और उसके साथियों को वन रक्षक का सुजाव पसंद आया इसलिए जंगल से लोटने के बाद वीरेंज सिंग से वहां जाने के इजाज़त मागी तो दादा सुरेन सिंगना बड़ी खुशी से अपने दौनों पोतों को जंगल में जाकर शिकार खेलने के आग्या दे दी दूसरे दिन ही इंदरजी सिंग अपने छोटे भाई आनन सिंग तथा दौनों मित्र भैरो सिंग तारा सिंग एवं पांस सो सैनिकों को अपने साथ लेकर दच्छन दिशा की जंगलों के लिए रवाना हो गया उदर महाराज शिवदतने युवराज वीरें सिंग के डर से अपना चुनार शेर छोड़ दिया और वे अपने कितने ही वफादार साथियों और उनके परिवारों के साथ दच्छन दिशा के जंगलों की और भाग खड़ा हुआ दच्छन दिशा का जंगल बड़ा ही घना और लंबा चौना था इनी जंगलों में पहुँचकर शिवदतने चौनार से पचास कोज दूर एक पहाड़ी के उपर बने पुराने वो मजबूत किले में अपना डेरा डाल दिया जिसका नाम उसने अपने नाम पर शिवदत माहिर थे और वीरेन सिंग तथा उसके जासूसों से बड़ा लेनी की नियत से महाराज शिवदत के साथ हो लिये थे उस किले में पहुचने के बाद महाराज शिवदत अपनी चालाकी और होशियारे से वहाँ पर बसने वाली जंगली जातियों का राज़ा बन बैठा वह उनसे माल गुजारी के रूप में अनाज, घी, शहद और बहुत सी जंगली वस्तियों वसूल करता और उन्हें शहर में बिकवा कर रुप्या बटोरने लगा धीरे धीरे उसने उनी जंगली लोगों की एक बड़ी फौज बना ली और इस तरह शिवदत एक अच्छी खासी रियासत बन गई इस बीच शिवदत के हाँ एक पुत्र और एक पुत्री भी उत्पन हो चुके थे उसके पुत्र का नाम भीम सेन और पुत्री का नाम किशोरी था उसने वीरेंग सिंग से बड़ला लेने के लिए अपने जासूसों का लगा रखा था उधर इंदर जीत ने जंगल में पहुँचकर एक जगए अपना डेरा लगा दिया उसने वहां के वनरक्षक को बुलाकर शेरों का पता लगाने के अग्या दी सारी रात वै वनरक्षक जंगल में घूमता रहे लिकिन अदेरा होने के कारण शेरों का पता न लग सका दूसरे दिन सुबह आकर उसने इंदर जीत सिंग को सूचना दी कि रात होने के वज़े से वह शेरों को ठिकानों का पता नहीं लगा सका अथा उन्हें उस दिन शिकार का प्रोग्राम इस्थगित करना पड़ा शाम को दौनों भाई अपने दौनों मित्रों के साथ गोडों पर सवार ओकर जंगल देखने के लिए निकल पड़े जब ये चारों अपने डेरे से कुस दूर पहुँचे तो अचानक उन्हें शेर की गर्जना सुनाई दी तभी उन्हें जंगल में एक सन्यासी शेर पर सवार आता देखाई दिया अरे भै देखो कोई सन्यासी शेर पर सवार होकर इदरी आ रहा है अरे उसके पीछे तो दूसरा शेर भी है कमाल है सन्यासी और शेर की सवारी मुझे तो बड़ी यजीब बात लगती है मुझे तो ये सन्यासी का कोई चमतकार लगता है वे चारो सन्यासी की निकट पहुँचे आओ राजकुमार इंदरजीत शेकार की तलाश में निकले हो जी महराज अरे ये सन्यासी राजकुमार का नाम कैसे जानता है जरू कुछ गड़बड है लेकिन शेकार खेलते समय एक बात का ध्यान रखना कि मेरे पास सवारी करने और माल लातने के कई शेर है इसलिए कहीं धोके से तुम मेरे शेर का शेकार मत कर बैठना परना मुसीबत में पढ़ जाओगे लेकिन माराज हमें कैसे पता चलेगा कि वह शेर आपका है इसलिए तुम्हें कल यहां आना होगा मेरे शेरों की पहचान करने के लिए जी माराज अब हमें अग्या दीजियो बहुत देर हो गई फिर देरे पर पहुंच का चारो एक जिगह बैठका मंदरणा करने लगे मुझे तो यह सादू कोई पाखंडी लगता है भैरो इसका भी पता कल जल जाएगा कल सौमी जी से मिलने के लिए सिर्फ मैं जाऊंगा अगले दिन आनन्द सिंग तारा सिंग और इंदरजी सिंग तेजी से चुनार के मार्क पर मुड़ गए और इंदरजी सिंग बना भैरो सिंग सन्यासी के ओर चल पड़ा कहो राजकुमार तुम अकेले आहो तुमारे भाई और वे दोनों जासूस कहा रह गए स्वामी जी आनन्द को अचानक बुखार आ जाने के करण वे दोनों भी उसी के सब पास रह गए और मुझे अकेले आपके दर्शनों को आना पड़ा कोई बात नहीं इंदरजी सिंग मैं तुम्हें एक राजकी बात बताता हूँ मैंने यहाँ एक बड़ा तिलिसम देखा है मेरा विश्वास है कि उस तिलिसमे कोई बड़ा खजाना दबाए अता मैं चाहता हूँ कि तुम उस तिलिसमे को तोड़ कर वे खजाना निकाल लेऑ तिलिसमे देखने की तो मेरी भी पड़ी इच्छ़थी महाराज तो फिर चलो, वो शेर की पीट पर सावार हो जाओ, मैं तुम अस्तलिसम तक पहुँचा देता हूँ आज मुझे तेरी असलित का पता चल जाएगा कि तू कैसा पकंडी सादू है जैसे ही वे दोन एक पहाड़ी के नीचे पहुँचे कि शिवदत ने सैनिको, शिवदत के सैनिको ने इंदरजीत को चारो ओड से घिर लिया कौन? महाराश शिवदत? तो मेरा अनुमान ठीक निकला कि तुम कोई सादू नहीं, चाल बाज हो ओ, तो तुमने हमें पहचान लिया, चलो अच्छा हुआ, अब मुझे ये ढोंग रजाने की कह जूरत है? तभी महाराश शिवदत अपने असली रूप में आ गया, अभी तो मेरे आदे कलेजे में ठंडक पड़ी है, पूरी तो उस दिन पड़ेगी जब उसका दूसरा भाई भी मेरी कैद में होगा तुम इस भरोसे में ना रहना महाराश, शिवदत कि तुमने इंदरजीत को फसा लिया है, उसकी और बुरी नजर से देखना, अपनी मौत को दावत देना होगा इस तरह भैरो सिंग ने इंदरजीत सिंग बनकर अपने आपको महाराश, शिवदत के हाथों कैद करा दिया महाराश, शिवदत ने उसे इंदरजीत समत कर अपने शिवदत गड़ के किले में ले जाकर एक कोठरी में बन कर दिया और बाहर दर्वाजे पर अपना सक्त पहरा बिठा दिया ताकि वे उन्हें चक्मा देकर वहाँ से भाग ना सके उधर चुनार के किले में महराज सुरेन सिंग, विरेन सिंग, जीज सिंग, तेज सिंग, देवी सिंग, इंदरजी सिंग वा आनन सिंग, विचार मग ने बैठे भैरो सिंग के काम की तारीफ कर रहे थे कि उसने किस होशियारी से स्वयम को इंदर जीज सिंग बना कर महाराश शिवदत के हाथों कैद करा दिया और भै बेवकूफ वाकर अली जो बाबा जी बनकर शेर पर सवार उस सिद्ध तो बना लेकिन अपना काम सिद्ध नहीं कर सका फिर भी घसीटा राम, चुन्नीलाल, बदरीनाथ, जोतिशी जी उसकी मदद के लिए भेज दिये थे पता तो लगे कि वे एक क्या ख़बर लाते हैं सबा के कत्म होने पर दोनों भाई इंदरजी सिंग और आनन सिंग गंगा के किनारे बनी बारा तरी में जा पहुँचे उसी समय एक सेवक नों ने बुड़े सौधागर के आने की खबर दी तो इंदरजी सिंग ने उस सौधागर के अपने पास बुलवा लिया वे बुड़ा सौधागर हीरे जवारात का व्यपारी था उसने दोनों राजकुमारों को दो अंगूठियां भेट की जिनमें इंदरजी सिंग के अंगूठी में एक सुंदर युपती का चित्र जड़ा हुआ था आनन सिंग ने जब उस अंगूठी में जड़ी तस्वीर देखी तो दंग रह गया दूसरे दिन आनन सिंग ने उस सेवक को बुलाया और उस सौधागर को बुला लाने का हुक्म दिया लेकिन उस सेवक को वे सौधागर कहीं नहीं मिला तब आनन सिंग ने स्वेम उस सौधागर को तलाश करने का निश्चे किया लेकिन इंदर जी सिंग की वह अंगूठी अचानक उसी राद गायब हो गई दौनों को इस बात का बड़ा आश्चर रह था आनन सिंग को शक्तागी कहीं वह सुंदर युफ्तीस दुनिया में है भी या नहीं या फिर कहीं वह किसी शैतानी दिमाग की उपस तो नहीं किन्तु इंदर जी सिंग को संग उठी के खो जाने का बहुत दुख था अपने बड़े भाई का दुख देखकर आनन सिंग को बड़ी चिंता हुई उसने तब नाव से गंगा की सेर करने का प्रोग्राम बना डाला उस समय एक बूड़ा सेवक भी उनके साथ था धीरे धीरे दिन भी ढलने लगा फिर भी दौनों आगे को बड़े जा रहे थे चुनार से पांच मील दूर पश्चिम में गंगा के किनारे एक छोटा सा जंगल था जब उनकी नाव उस जंगल के पास पहुँची तो गाने बजाने के सुरीले सर अचानक उनके कानों से टकराए उन्होंने अपनी गर्दन को माखर चारों और देखा तो उन्हें हर तरफ सन्नाटा नजर आया लेकिन इस बात का उन्हें अंदाजा जरूर हो गया कि युप्तियां जादा दूर नहीं है उनके आज़ पास ही कहीं जंगल में नाच गा रही है वे उस दृष्टी को देखने के लिए लालाई थोटे आनज जिंके मन में भी यह से देखने की उतकंटा पैदा हो गई अता उन्होंने सेवक को नाव किनारे से लगाने की आग्या दी उनकी आग्या सुनकर उस बूड़े सेवक को नाव किनारे बुड़े सेवक ने एक बार तो महा उतरने के लिए मना किया और समझाया कि वे जंगल बहुत माया भी हो खतरनाक है जहां हर रात कोई ना कोई स्वांग होता रहता है इसलिए वे लोग उस जंगल में ना जाएं तो अच्छा होगा किन्तु दोनो राजकुमार भी बड़े जिद्धी थे उन्होंने सेवक की बात नहीं मानी और उस जंगल को देखने की हट की तब हार कर उस बुड़े सेवक ने नाव किनारे से लगा दी दोनो भाई नाव से उतर कर उसी आवाज की दिशा में चल पड़े फिर थोड़ी ही दूर चलने पर उन्हें जंगल के अंदर एक पेड़ के नीचे दस पंदरा सुंदर युफ्तियों का एक जुन्ड दिखलाई पड़ा वो सुंदर युफ्तियां उस पेड़ की डाल पर पड़े जूले पर बैठी एक युफ्ति को जूला जुला रही थी जो कीमती जेवर तदर रंग विरंगी जिलर मिलर किरन वाली पोशाक पहनी थी वे सब युफ्तियां भी हातों की तालिया बजा बजा कर नाच गा रही थी उस जूले पर बैठी कन्या को देखकर ऐसा लगता था मानो कितनी ही परियां किसी देव कन्या को जूला जला रही हो जब उनी युफ्तियों की नजर दौनों भाईयों पर पड़ी तो वे जूले पर बैठी सुंदर कन्या को छोड़कर वहाँ से भाग खड़ी हुई अरे वो सब तो भग गई महिया कोई बात नहीं मैं जूले में बैठी युप्ती को देखता हूँ तुम उन्हीं युप्ति को वो युप्तियों का पता करो कि वे किदर गई है लेकिन जब इंद्रिजी तो उस जूले के निकट पहुंचा तो चौंक पड़ा अरे ये तो वही युप्ति है जिसका चित्र सौधागर की अंगूठी में जड़ा हुआ था उधर आनन्दों युप्तियों को कोस्ता हुआ जंगल से दूर निकल गया अरे वे सब की सब इतनी जल्दी कहां गायब हो गई यहां भी नहीं है अंत में हारकर वे उसी स्थान पर लोटा तो हैरान रह गया अरे ये भाईया कहां चले गए वे युप्ति भी दिखाई नहीं देरी कहीं नाओ पर तो नहीं पहुँच गए लेकिन उसे नाओ पर भी नहीं मिला नहीं छोटे कुणर मैं तो तुम दोनों के इंतिजार में कितनी देर से यहां अकेला बैठा हूँ लेकिन बड़े कुणर साब कहां गए कहां यही तो मेरी समझ में नहीं आरा काका खैर मैं जब तब भाईया को नहीं डून लेता घर वापिस नहीं लोटूंगा और तब सारी बातें उस सेवग का समझाकर आनन ने उसे वापिस भेज दिया तुम यहां का सारा हाल जानकर जाकर पिताजी को बता देना अब जाओ रात होने वाली है जी छोटे सरकार किले में जाकर जब सेवग ने इंदर जी सिंग के गायब होने की सूचना दी तो तेज सिंग की एक तुकड़ी एक सैनिक तुकड़ी लेकर उस जंगल की ओर चल पड़ा आप धीरे जखिये महाराज मैं अभी जंगल में जाकर उन दोनों को खोज लाता हूं हम भी तुमारे साथ चलते हैं तेज सिंग अगले दिन सुबह तेज सिंग ने वह जंगल चारो ओर से घेर लिया तुम लोग यह सारा जंगल साफ कर डालो मैं देखना चाता हूं कि एक ऐसी माया भी है जो आग गया दीवान जी थोड़ी दिर बाद एक सैनिक वहां दोड़ा हुआया दिवान जी जल्दी चल दिए उस तरह भी उफ्ति की सिरकटी लाश पड़ी हुई है सिरकटी लाश? चलो देखते हैं किसकी लाश है वह तेज सिंग महाराज सुरेन सिंग और जीस सिंग के जाथ उस लाश के निकट पहुँचा अरे ये तो उसी उफ्ति की लाश लगते है जिसके बारे में सेवक न मुझे बताया था पता नहीं वे दोनों भाई इसे में किस मुसीबत में होंगे हिम्मत से काम लीजे महाराज आप लाश लेकर चुनार पहुँचिए मैं तेज सिंग को उसकी खोज में बेजता हूँ उदर देवी सिंग ने जब सब लोगों के किले में लोटने की खबर सुनी तो वे दोड़ा हुआ चुनार की किले में पहुँचा महाराज मैं जरा उस लाश को देखना चाता हूँ जो जंगल में पाई गई थी लेकिन वे लाश तो रास्ते में गायब हो गई देवी सिंग क्या लाश गायब हो गई इतने लोगों के भी से ऐसा कैसे हो सकता है सब कुछ हो सकता है देवी सिंग लगता है कोई नया उपत्रव खड़ा होने वाला है उदर पंडित बदरीनाथ पन्ना लाल गसीटा राम चुन्नी लाल ततर जगनाथ जोतिश को जब यह पता चला कि भैरो सिंग शिव्दत गड़ के किले में बंद है तो वे लोग भी अपना वेश बदल कर शिव्दत गड़ जा पहुझे और शहर में जगे जगे घुम कर वहां का भेट लेने लगे दिन बर घुमने के बाद वे लोग रात को एक पाड़ी पर घटे हुए जहां गसीटा राम और चुन्नी लाल ने अपनी शकल शिव्दत गड़ के चौपदारों जैसी बना ली और दौनों उसी राज चौपदार के वेश में शिव्दत गड़ के किले में घुस गए वे दौनों भैरो सिंग को खोचते हुए इस काल कोठरी तक जा पहुझे कोठरी के बार एक बुड़ा दरोगा चार पाई पर बैटा वहां की निगरानी कर रहा था बे दौनों उस बुड़े दरोगा के पास पहुझे और बोले चलिए दरोगा जी आपको महाराज ना फौरण याद किया है लेकिन अभी कुछ देर पहले तो मुझसे किसी ना कर कहा था कि महाराज स्वेमा यहां आने वाले फिर इतनी जल्दी उनका प्रोग्राम कैसे बदल गया बुड़ा दरोगा बोला हाँ वे आने वाले थे मगर अब नहीं आएंगे इसलिए तुम्हें बुलाया है ठीक है तुम दोनों इस कोट्री में बैटकर इस कैदी की निगरानी रखना हम अभी महाराज से मिलकर आते हैं आप इसकी कोई चिंता ना करें दरोगा जी हम इसकी पूरी हिफाज़त रखेंगे इतना कहकर घसीटा राम और चुनिलाल आराम से चार पाई पे बैट गए तब ही उस बुड़े दरोगा ना मौका पाकर उस कोट्री का दरवाजा भाट से बंद कर दिया अरे ये कह करते हो दरोगा जी घसीटा राम ना चौक कर पूछा बही जो एक दुश्मन को दूसरे दुश्मन के साथ करना चाहिए क्या मतलब? मतलब मुझसे पूछते हो मूर्ख हो? तो सनो मैंने तुम्हें पहचान लिया कि तुम चुनार के राजा वीरेन सिंग के जासूस हो अब तुम दोनों भी सकैत खाने के आवा खाओ इतना क्या कर बतारोगा वहां से चला गया ओफ ये बुड़्डा तो हमें ही मुर्ख बना गया उधर बदरी नात पन्नालाल और जगननात जोतिश जी दिन बर शहर में घूमने के बाद जो शाम को अपने अट्टे के और लोट रहे थे कि अचाने के नकाब पूश उनके पास आया और एक छोटा सा कागज उनके ऊपर फेक कर उन्हें अपने पीछे आने का संकेत कर तेजी से आगे बढ़ गया बतरी नात ने तुरंत इस कागज के पुरजे को नीचे से उठा लिया और एक बनिये की दुकान के सामने जाकर रोश्णी में उसे पढ़ा जिस पर सिप भैरो सिंग लिखा था वैस समझ गया कि भैरो सिंग किसी तरकीब से कैसे निकल भागा है और सामने जा रहा है तब तीनों जासूस भैरो सिंग के पास पहुँचे जो सुंसान रास्ते पर एक पेड़ की ओट में खड़ा उनी लोगों के आने का इंतिसार कर रहा था रातंदेरी थी इसलिए भैरो सिंग ने अपना नकाब उतार दिया और फिर चारो जासूस एक पत्थर की चट्टान पर बैठ कर बातचीत करने लगे भैरो सिंग कई दिन का भूका था इसलिए उसने हाथ के इशारे से बताया कि वह सामने हलवाई की दुकान है जहां ताजी पूरियां और पानियां आसानी से मिल जाएगा वे चारो जासूस एक सथ हलवाई की दुकान पर पहुँचे और उससे दो सेर पूरी एक सेर मिठाई तदा एक घड़ा भर कर पानी लेकर अपनी जगल ओटाए लेकिन उन चारों को ये पता नहीं चलते का कि वेहलवाई भी अपने दो सातियों के साथ उनका पीछा करता हुआ वहाँ पहुँचा है और एक जगे चिपकर खड़ा होकर उनकी निग्रानी कर रहा है उस चटान पर बैठकर उन चारों ने भरपेट भोजन किया और पानी पीकर आराम करने के लिए उसी चटान पर लेट गए लेकिन कुछ ही छड़ों में वे चारों बेहोश हो गए उनके बेहोश होते ही वेहलवाई अपने दोनों आदमियों को लेकर उनके सिर पर आखड़ा हुआ तब उसके साथ आए दोनों आदमियों न पन्ना लाल बद्रीनात भैरो सिंग और जगरनात जोतिश को एक रच्से से बांद दिया उसके बाद वे दोनों आदमी उन चारों जासूसों को ठाकर शिव्दत कड़के किले में ले गए उधर चुनार के राजमहल में अपने दोनों बेटों के एका एक गायब हो जाने के कारण महरानी चंद्रकांता बहुत व्याकुल थी उनका दुख देखकर चपला से ना रहा गया वे बोली आप चिंता नगर है महरानी जी मैं दोनों राजकुमारों का जल से अलपता लगवाने की कोशिश करूँगी अगर जरूर पड़ी तो मैं सहम उन्हें तलाश करने जाऊंगी मुझे तुम पर पूरा भरोसा है चपला और विश्वास भी है कि तुम जरूर उन दोनों को ढूंड निकालोगे इतना कहकर महरानी चंद्रकांता ने अपनी सहेली को गले से लगा लिया इधर अपने भाई इंदरजीत सिंग की तलाश में आनन सिंग उस जंगल को पार करके खुले मैदान में जा पहुचा और चारो तरफ नज़र दोड़ाने लगा तभी उसे दो युफ्तियां खोड़े पर सवार पच्चिन दिशा की और जाती हुई दिखलाई पड़ी और जब आनन सिंग न उनका पीछा किया तो वे पहाड़ी के बीचे जाकर गायब हो गई पता नहीं ये क्या छलावा है कभी दिखलाई पड़ती हैं कभी गायब हो जाती है तभी कुछ दूरी पर एक जोपड़ी के आगे जलती हुई आग के पास कुछ लोग दिखाई दिये मैं अगर उन लोगों से जाकर पूछू तो शायद मुझे को सुराग मिल जाए वै जब उनके निकट पहुँचा आईए शहजादा चुनार तश्रीफ रखिए ये मैं फिल आपको सौगत करती है अरे ये लोग तो मुझे पहचानते हैं कहीं मैं दुश्मनों के जाल में तो नहीं फस गया उसी चण इव्यक्ति ने इत्र दान उसकी और बढ़ा दिया शौक फरमाईए शहजादे साब इलाइची लीजिए इस जंगल की सौगात शुक्रिया लेकिन जैसे ही आनन ने इत्र सुंगा की वैं बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा और जब आनन सिंग को होश आया तो उसने अपने आपको एक बंद कोटरी में पड़ा पाया उफ ये मैं कहां आफसा यहां से बाहर निकलने का तो कोई रास्ता भी नज़र नहीं आता उसी छण उपर दिवार में एक खिड़की कुली और एक सैनेक न उससे अंदर जहांका राजकुमार तुम इस रस्ती के सारे उपर चड़ाओ जल्दी और आनन सिंग उसी रस्ती के सारे उपर चड़ गया उस खोटरी से बाहर निकलने के बाद वैसानेक आनन सिंग को एक पेड़ के नीचे ले गया जहां घोड़े बंदे हुगे थे एक घोड़े पर आफसवार हो जाईए और दूसरे घोड़े पर मैं चड़ जाता हूँ चलिए मैं आपको घर तक पहुचाया हूँ लेकिन तुम कौन हूँ और चुनार यहां से किस दिशा में और कितनी दूर है मैं कौन हूँ इस वक यह जानना आपके लिए जरूरी नहीं है चुनार यहां से 20 कोस दूर उत्तर में है सुबह तक पहुच जाएंगे अब जल्दी चलिए वरना फिर किसी मुसीवत में फस सकते हैं ओ तो चलो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप करते हैं और मिलते हैं देव कांता संत्ती के भाग एक के दूसरे भाग में अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद